ओम नमः शिवाय। Easy Grahsti में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में जानते हैं कि अधिक मास में पूर्णिमा तिथि कब है और उसमें शुभ मुहूर्त किस समय का होगा। किसी भी महीने की शुरुआत उसके कृष्ण पक्ष से होती है। पहले कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन होते हैं और पंद्रहवें दिन अमावस्या होती है। उसके बाद अमावस्या तिथि के बाद शुक्ल पक्ष शुरू हो जाता है और शुक्ल पक्ष के पंद्रहवें दिन पूर्णिमा तिथि होती है। लेकिन अधिक मास में शुक्ल पक्ष पहले आता है और कृष्ण पक्ष की शुरुआत बाद में होती है। अमावस्या के बाद आने वाला जो पखवाड़ा है, यानी कि जो पंद्रह दिन होते हैं, वह शुक्ल पक्ष होते हैं। और सोमवती अमावस्या के अगले दिन ही अधिक मास शुरू हुआ था। इसी वजह से 18 जुलाई से 1 अगस्त 2023 तक अधिक मास है। इस साल अधिक मास सावन में आया है और अधिक मास की पूर्णिमा 1 अगस्त 2023 को मंगलवार के दिन होगी। इसी दिन पूर्णिमा का व्रत स्नान दान किया जाएगा। अधिक मास की पूर्णिमा और अमावस्या मनाई जाती है। इसमें पितरों को श्राद्ध करने से पूर्वजों का आशीर्वाद मिलता है। माँ लक्ष्मी घर में वास करती है। सावन अधिक मास की पूर्णिमा तिथि 1 अगस्त 2023 को सुबह तीन बजकर इक्यावन मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 2 अगस्त 2023 को सुबह बारह बजकर एक मिनट पर इसका समापन होगा। इस तिथि पर स्नान दान का मुहूर्त सुबह चार बजकर अठारह मिनट से लेकर सुबह के पाँच बजे के बीच में रहेगा। अगर आप इस दिन सत्यनारायण पूजा कराना चाहते हैं तो शुभ मुहूर्त सुबह के नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर के बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। पूर्णिमा तिथि पर शाम के समय चंद्रोदय के बाद चंद्र को अर्घ देने के पश्चात ही पूर्णिमा व्रत का पारण किया जाता है तो चंद्रोदय का समय रहेगा शाम को सात बजकर सोलह मिनट पर। अधिक मास की पूर्णिमा तीन साल में एक बार आती है और इस दिन गंगा स्नान करने से कहा जाता है कि अमृत की प्राप्ति होती है। ग्रह जनित जो दोष है उनसे मुक्ति पाने के लिए अधिक मास की पूर्णिमा पर अन्न, धन, वस्त्र, छाता, चप्पल, चावल का दान करना श्रेष्ठ माना जाता है। अधिक मास की पूर्णिमा पर सत्यनारायण की कथा करने वालों के घर में खुशियों का आवागमन होता है। परिवार के हर सदस्य की तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं। तो यह थे अधिक मास की पूर्णिमा का महत्व, उसकी तिथि और शुभ मुहूर्त। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। इसी तरह से व्रत और त्योहारों से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।